Good morning guys, current affairs funda में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा और इस वीडियो में हम 6 जुलाई तक के सभी इंपॉर्टेंट Current Affairs कवर करने वाले हैं। हमेशा की तरह आप वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, आज भी आपको काफ़ी कुछ जानने के लिए मिलेगा। साथ ही गाइस, यदि आप हमारे daily current affairs PDF, weekly PDF और मंथली पीडीएफ चाहते हैं तो इस वीडियो के फर्स्ट कमेंट में दिए गए लिंक पर क्लिक करके पा सकते हैं। ज़्यादा जानकारी के लिए आप इस स्लाइड पर दिए गए सभी पॉइंट्स को जरूर पढ़ें और कोई भी आपकी क्वेरी हो, कुछ भी आप पूछना चाहें तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। तो चलिए फिर करते हैं शुरुआत इस वीडियो सेशन की। टोक्यो ओलंपिक उद्घाटन समारोह में भारत के ध्वजवाहक कौन होंगे? ऑप्शंस आपके सामने हैं, बजरंग पुनिया, एमसी मैरी कॉम या फिर मनप्रीत सिंह। सो सही आंसर होगा ऑप्शन डी, यानी एमसी मैरी कॉम और मनप्रीत सिंह। जानते हैं इस क्वेश्चन के बारे में। देखिए, इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन ने ये कहा है कि 6 टाइम वर्ल्ड चैंपियन बॉक्सर जो है एमसी मैरी कॉम और भारतीय हॉकी टीम के जो कैप्टन हैं मनप्रीत सिंह, ये टोक्यो ओलंपिक्स के लिए जो भारत का जो पूरा दल जाएगा उसमें फ्लैग बेरर होंगे, जो ओपनिंग सेरेमनी है उसमें। साथ ही आपको जानना चाहिए, इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन ने यह भी कहा है कि जो रेसलर हैं बजरंग पुनिया, ये क्लोजिंग सेरेमनी में जो है फ्लैग बेरर होंगे। फ्लैग बेरर मतलब जैसे आप ये देखते हैं पूरा जो है पू-, पीछे पूरा दल चलता है, फिर आगे ये फ्लैग लेकर रखते हैं। तो क्लोजिंग सेरेमनी में होंगे बजरंग पुनिया और ओपनिंग सेरेमनी में होंगे एमसी मैरी कॉम और मनप्रीत सिंह। साथ ही आपको जानना चाहिए इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन, इसके प्रेसिडेंट नरेंद्र बत्रा हैं। और टोक्यो ओलंपिक्स 23 जुलाई से 8 अगस्त तक चलेंगे। साथ ही टोक्यो पैरालंपिक्स गेम ये 24 अगस्त से 5 सितंबर तक चलेंगे। और हाल ही में हमने क्या पढ़ा था कि जो टोक्यो पैरालंपिक्स हैं इनके लिए जो भारत के फ्लैग बियरर रहेंगे ये रहेंगे मरियम, मरियप्पन थंगवेलु। आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन 50,000 करोड़ रुपए से अधिक के बाजार पूंजीकरण के साथ सार्वजनिक क्षेत्र का दूसरा सबसे मूल्यवान सूचीबद्ध बैंक बन गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर होगा option D. So Indian Overseas Bank has become the second most valued listed public sector bank with a market capitalization of over rupees 50,000 crore. जानते हैं इसके बारे में। तो देखिए, पब्लिक सेक्टर बैंक है इंडियन ओवरसीज बैंक, आप सभी जानते हैं। तो अब ये सेकंड मोस्ट वैल्यूड यानी दूसरा सबसे मूल्यवान पब्लिक सेक्टर बैंक बन गया है एसबीआई के बाद, और इसकी जो मार्केट कैपिटलाइजेशन है ये 50,000 करोड़ को जो है क्रॉस कर गई है। देखिए, मार्केट कैप-, कैपिटलाइजेशन का मतलब होता है आप टोटल शेयर की वैल्यू जो है उसकी बता रहे हैं। अब मान लीजिए इंडियन ओवरसीज़ बैंक है, इसके टोटल शेयर जो है ये 1000 है और हर एक शेयर की कीमत जो है 10 रुपीज़ है। तो अब आप अगर 1000 को 10 रुपीज़ से मल्टीप्लाई करेंगे तो आ जाता है 10,000। तो यानी कि मार्केट कैपिटलाइजेशन कितनी है, 10,000 रुपीज़ है। तो इस तरह से मार्केट कैपिटलाइजेशन को कैलकुलेट किया जाता है।
साथ ही हम बात करें इंडियन ओवरसीज़ बैंक की, तो इसके एमडी एंड सीईओ हैं पार्थ प्रतिम सेनगुप्ता और हेडक्वार्टर्स है चेन्नई तमिलनाडु में। संयुक्त राष्ट्र के अनुसार अंटार्कटिक महाद्वीप के लिए नया रिकॉर्ड उच्च तापमान क्या है? सही आंसर होगा option A. So as per the United Nations 18.3 degree Celsius is the new record high temperature for the Antarctic continent. जानते हैं इस क्वेश्चन के बारे में। तो देखिए, यूनाइटेड नेशंस ने ये कहा है कि पिछले साल 6 फरवरी को अंटार्कटिक में जो अर्जेंटीना का एक रिसर्च स्टेशन है एस्पेरांजा रिसर्च स्टेशन, तो यहाँ पर 18.3 डिग्री सेल्सियस का टेम्परेचर रीड किया गया और ये जो है अब तक का हाईएस्ट टेम्परेचर है जो अंटार्कटिक पर रिकॉर्ड किया गया है। 18.3 बहुत ज़्यादा है अगर आप अंटार्कटिक की बात करें। साथ ही इससे पहले जो हाईएस्ट रहा है ये 24 मार्च 2015 को रिपोर्ट किया गया था 7.5 डिग्री सेल्सियस। साथ ही फ्रेंड्स, अगर हम इससे जुड़े अगर भारत, भारत से रिलेटेड अगर हम बात करें अंटार्कटिका को लेकर, तो इंडियन का जो इंडिया का जो अंटार्कटिक प्रोग्राम है ये 1981 में शुरू हुआ था और भारत ने जो है अब तक 3 permanent research base stations Antarctic में, अ, जो है, अ, स्थापित किए हैं। एक तो दक्षिण गंगोत्री, दूसरा है मैत्री और तीसरा है भारती। लेकिन आज की डेट में भारत के केवल दो ही ऑपरेशनल रिसर्च स्टेशन अंटार्कटिक में कार्य कर रहे हैं, एक तो मैत्री और दूसरा है भारती। साथ ही आपको जानना चाहिए National Centre for Polar and Ocean Research ये गोवा में स्थित है। राष्ट्रीय उच्च गति रेल निगम लिमिटेड का प्रबंध निदेशक किसे नियुक्त किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर होगा option C. So Satish Agnihotri has been appointed managing director of National High Speed Rail Corporation Limited. और जो सतीश अग्निहोत्री हैं ये अचल खारे इनको रि-, अ, सक्सीड करें, इनको रिप्लेस करेंगे। और जो ये आपका National High Speed Rail Corporation Limited है इसका हेडक्वार्टर्स न्यू दिल्ली में है। तो अचल जी जो हैं यहाँ पर रिटायर हो रहे हैं, तो इनको सक्सीड करेंगे Satish Agnihotri. Austrian Grand Prix किसने जीता है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर होगा option D. So Max Verstappen won Austrian Grand Prix. तो देखिए जो मैक्स वर्स्टैपन है ये बेल्जियम के हैं और रेड बुल के लिए कार रेसिंग करते हैं, तो इन्होंने जीता है ऑस्ट्रियन ग्रां प्री। बात करें फ्रेंड्स अगर हम जनवरी से लेके अब तक के जो भी ग्रां प्री हुए हैं इनमें कौन-कौन विजेता रहे हैं, तो देखिए मैक्स वर्स्टैपन जो कि हम देख रहे हैं इस क्वेश्चन में ऑस्ट्रियन जीपी इन्होंने जीता है। इसके अलावा इन्होंने एस्टी मार्क जीपी जीता है, साथ ही फ्रेंच जीपी भी इन्होंने जीता है, मोनाको जीपी इन्होंने जीता है और एमिलिया रोमैग्ना जीपी भी इन्होंने जीता है। इनके अलावा अगर हम बात करें लुइस हैमिल्टन की, तो इन्होंने स्पेनिश जीपी जीता है, पोर्चुगीज़ जीपी इन्होंने जीता है और बहरीन जीपी इन्होंने जीता है। यहाँ पर जो अजरबैजान जीपी है ये सर्जियो पेरेस द्वारा जीता गया है। तो यहाँ से क्वेश्चन आपके एग्जाम में बन जाते हैं, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं।
निम्नलिखित में से किसने इंद्रजाल नामक भारत का पहला स्वायत्त ड्रोन रक्षा गुंबद विकसित किया है? ऑप्शंस आपके सामने है और सही आंसर होगा option C. So Grene Robotics has developed India's first autonomous drone defence dome called Indrajaal. तो देखिए जानते हैं इसके बारे में। तो इंद्रजाल क्या है? ये भारत का पहला ऑटोनोमस ड्रोन डिफेंस डोम है, यानी कि 1000 से 2000 स्क्वायर किलोमीटर तक के एरिया में यदि कोई अनमैन्ड एरियल व्हीकल यानी कि ड्रोन या कोई जो है अटैक करता है तो उससे ये रक्षा कर सकता है उस 1000 से 2000 स्क्वायर किलोमीटर के दायरे में, यानी कि उसको पृथ्वी पर आने से रोक सकता है। कौन सा देश हाल ही में OECD G twenty समावेशी फ्रेमवर्क टैक्स डील में शामिल हुआ है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर होगा option A. So India recently joined OECD G twenty inclusive framework tax deal. देखिए इसके बारे में हमने एक सेपरेट वीडियो में भी डिस्कस किया था, काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, आप उसको सर्च कर सकते हैं, जानते हैं इसके बारे में। तो देखिए ये जो फ्रेमवर्क है G twenty O E C D inclusive framework deal, तो इसमें ये कहा गया है कि जो भी कंपनी है उसको एक तो मिनिमम टैक्स देना होगा, ठीक है, वो हर कंट्री के लिए एक मिनिमम टैक्स जो है फिक्स रहेगा। साथ ही कोई भी कंट्री जिस जिस जो जो भी कंपनी है वो जिस कंट्री में व्यापार कर रही है वहाँ पर उसे टैक्स देना ही होगा। ऐसा नहीं है कि उसका हेडक्वार्टर जहाँ पर है वो वहीं पर टैक्स देगा, ठीक है। तो जानते हैं इसके बारे में। देखिए जो ये फ्रेमवर्क है इसके दो पिलर बताए गए हैं। पहला पिलर तो यही है कि कोई भी मल्टीनेशनल कंपनी है तो उसको जो है जहाँ पर वो प्रॉफिट अर्न कर रही है वो कंपनी जिस देश में, वहाँ पर उसको टैक्स पे करना पड़ेगा। दूसरा यह है कि कम से कम 15% टैक्स देना होगा। तो ये सभी कंट्रीज़ में एग्रीमेंट बनाने की कोशिश हो रही है कि जो है कम से कम 15% टैक्स तो दिया जाए। जैसे कि लग्जमबर्ग है, स्विट्ज़रलैंड है, ये जो है लो टैक्स कंपनी देश हैं। तो यहाँ पर ज़्यादातर कंपनीज अपने हेडक्वार्टर्स बना के रखती है क्योंकि ये कम टैक्स लेते हैं। इनके यहाँ टैक्स होता है 5 से 6%, 4% इस तरह से। तो इसलिए बोला गया है कि यहाँ पर कम से कम 15% टैक्स हर कंपनी, हर कंट्री जो है लेगी किसी भी कंपनी से। तो देखिए, तो ये इसकी पूरी समरी है, आप देख सकते हैं अब तक 130 देशों ने जो है इस एग्रीमेंट को ज्वाइन कर लिया है। भारतीय सेना ने किस स्थान पर कैप्टन गुरजिंदर सिंह सूरी की याद में एक युद्ध स्मारक का उद्घाटन किया जो 1999 में ऑपरेशन बिरसा मुंडा के दौरान शहीद हो गई थी? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर होगा option C. So at Gulmarg, Jammu and Kashmir, the Indian Army inaugurated a war memorial in memory of Captain Gurjinder Singh Suri who died during the Operation Birsa Munda in 1999. यहाँ पर ये हो गए थे होगा, ठीक है फ्रेंड्स, इसको अच्छा, तो देखिए रांची इसलिए इंक्लूड किया है क्योंकि ऑपरेशन बिरसा मुंडा है, तो हो सकता है कि कन्फ्यूज़न हो जाए कि रांची टिक कर दिया जाए, तो इस बात का आप ध्यान रखेंगे। तो देखिए कैप्टन गुरजिंदर सिंह सूरी, इनका बर्थडे था, तो इनके बर्थडे के दिन ही जो इंडियन आर्मी है इन्होंने गुलमर्ग जम्मू एंड कश्मीर में एक वार मेमोरियल इनको डेडिकेट किया है। आपको बता दें कि बिरसा मुंडा ऑपरेशन में इन्होंने पार्टिसिपेट किया था 1999 में, इसी दौरान ये शहीद हो गए थे। तो देखिए जो पाकिस्तानी पोस्ट थी, चेक पोस्ट थी, तो उन पर जो है भारत की ओर से रेड कंडक्ट की गई थी, किसके द्वारा, जो बिहार बटालियन है उसके द्वारा 1999 में। तो इसका नाम रखा गया था बिरसा मुंडा ऑपरेशन। किस मंत्रालय ने निपुण भारत कार्यक्रम शुरू किया? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर होगा option D. So ministry of education launched Nipun Bharat programme. जानते हैं इसके बारे में। तो देखिए यूनियन मिनिस्टर ऑफ एजुकेशन जो है हमारे शिक्षा मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक, तो इन्होंने निपुण भारत इसको लॉन्च किया है। निपुण का मतलब है national initiative for proficiency in reading with understanding and numeracy. तो इसका मतलब क्या है कि जो भी बच्चे हैं तो उनको जो है एक बेसिक लिटरेसी उनके पास आनी चाहिए, ठीक है। और जो जो संख्या का ज्ञान जो होता है, जो संख्या गणना होती है, उसका बेसिक नॉलेज उन्हें होनी चाहिए। कब तक? ग्रेड थ्री जब उनका पूरा हो जाए तब तक। और ये भारत ने टारगेट रखा है 2026-27 तक हम इस तरह का जो है एक माहौल बना देंगे कि बच्चे जो है बेसिक शिक्षा उन्हें आनी चाहिए, यानी जैसे बोलना, जोड़ना, घटाना, इस तरह को आप समझ सकते हैं, जो बेसिक जो न्यूमरेसी होती है यानी कि संख्या गणना होती है। और साथ ही आपको जानना चाहिए ये जो निपुण, ये जो लॉन्च की गई है, ये एक समग्र शिक्षा, ये एक सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है, तो इसके तहत इसको लॉन्च किया गया है। देखिए फ्रेंड्स, एक तो होता है centrally sector centrally sponsored scheme, एक होता है सेंट्रल सेक्टर स्कीम। तो सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम में क्या होता है, जो फंडिंग होती है वो सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट द्वारा, दोनों के द्वारा दी जाती है। और जो सेंट्रल सेक्टर स्कीम होती है वो स्कीम की जो पूरी फंडिंग होती है वो सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा ही दी जाती है। तो जो ये समग्र शिक्षा स्कीम है ये सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है, यानी कि इसकी फंडिंग जो है वो राज्य भी देते हैं जिस राज्य में हो रही है, और सेंट्रल गवर्नमेंट भी देती है। साथ ही आपको जानना चाहिए कि एजुकेशन मिनिस्ट्री में जो राज्य मंत्री हैं उनका नाम है संजय धोत्रे। बावनवा I F F I festival 20 से 28 नवंबर 2021 तक किस राज्य में आयोजित होगा? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर होगा option A. So fifty second I F F I to be held from twenty to twenty eighth November 2021 in Goa.
तो गोवा में होगा। ये जानकारी दी है minister of information and broadcasting Prakash Javadekar ji ने। और ये गोवा में होगा कब से? 20 से 28 नवंबर के बीच में। IFFI यानी international film festival of India. Bharat और किस देश ने शासन सुधार पर एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर होगा option C. So India and Gambia signed an MOU on governance reforms. तो शासन सुधार पर एक ये एमओयू साइन किया गया है जो department of administrative reforms and public grievances है भारत में, ये ministry of personnel public grievances के अंतर्गत आता है। तो इसने गैम्बिया के साथ ये एमओयू साइन किया है। आपको जानना चाहिए जो गैम्बिया है इसकी कैपिटल बंजुल है और इसकी करेंसी है गैम्बियन दलासी। पश्चिमी प्रशांत क्षेत्र में 30 से अधिक वर्षों बाद मलेरिया मुक्त घोषित होने वाला पहला देश कौन सा बन गया है? सही आंसर होगा option B. So China has become the first country in the western Pacific region to be declared malaria free in more than 30 years. जानते हैं इसके बारे में तो देखिए वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने कहा है कि 30 साल बाद कोई कंट्री वेस्टर्न पैसिफिक रीजन में जो है मलेरिया फ्री हुई है, क्योंकि 30 साल पहले, इससे पहले जो है 1981 में ऑस्ट्रेलिया फ्री हुई थी और 1982 में सिंगापुर हुआ था फ्री और 1987 में ब्रुनेई फ्री हुआ था। तो अब जो है चाइना ये फ्री हुआ है, मलेरिया फ्री इसको घोषित कर दिया गया है। और अब तक जो है डब्ल्यू एच ओ ने 40 कंट्रीज़ को मलेरिया फ्री सर्टिफाइड किया हुआ है और जो लेटेस्ट है वो 2021 में ही एल सल्वाडोर को इन्होंने मलेरिया फ्री बताया था। पर्यटन मंत्रालय ने भारत के आतिथ्य और पर्यटन उद्योग को मजबूत करने के लिए निम्नलिखित में से किसके साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर होगा option A. So ministry of tourism signed an MOU with Yatra dot com to strengthen hospitality and tourism industry of India. So tourism industry को जो है मजबूत करने के लिए यात्रा के साथ मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म ने एमओयू साइन किया है। The light of Asia the poem that defined the Buddha नामक पुस्तक के लेखक कौन है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर होगा option C. So Jairam Ramesh is the author of the book titled the light of Asia the poem that defined the Buddha. और आपको जानना चाहिए जयराम रमेश जो हैं ये कर्नाटक से राज्यसभा एमपी हैं। महिला पीजीए चैंपियनशिप किसने जीती? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर होगा option A. So Nelly Korda won women's PGA championship. तो यहाँ पर गोल्फ की बात हो रही है और जो नेली हैं ये अमेरिकन प्रोफेशनल गोल्फर हैं, इन्होंने जीता है women's PGA championship. M Prasannan जिनका हाल ही में निधन हो गया, किस खेल के पूर्व खिलाड़ी थे? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर होगा option C. So M Prasannan who passed away recently was the former player of football.
और इन्होंने जो संतोष ट्रॉफी, याद रखिएगा फुटबॉल से संबंधित है, तो ये केरल, महाराष्ट्र और गोवा से जो है संतोष ट्रॉफी में पार्टिसिपेट कर चुके हैं और इनका हाल ही में निधन हो गया है। अब देख लेते हैं प्रीवियस असाइनमेंट क्वेश्चंस के answer. Saputara lake is in which state? Answer is Gujarat. What is the capital and currency of French Guiana? Answer is Cayenne और करेंसी है euro. Sixth anniversary of Digital India Abhiyan was observed on July first 2021, क्योंकि इसको जुलाई फर्स्ट 2015 में लॉन्च किया गया था। Who is known as the founder of Paralympic movement? Answer is Ludwig Guttmann. Uttarakhand new chief minister Pushkar Singh Dhami is a two term MLA from which constituency? Answer is Khatima. और आप में से कई एस्पिरेंट्स ने पांचों क्वेश्चंस के आंसर बिल्कुल सही दिए हैं। अब देख लेते हैं आज के assignment questions. Kalbelia dance is performed in which state? कई सारे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है, इसलिए इसको आंसर जरूर कीजिएगा। GST came into effect in India on which date? What is the capital and currency of Falkland Islands? तो फ्रेंड्स इसी के साथ जो है हमारा साउथ अमेरिका ये कंप्लीट हो जाएगा और फिर हम इसको कल से शुरू करेंगे नॉर्थ अमेरिका, फिर जो भी लैटिन अमेरिका, सेंट्रल अमेरिका, ये सभी हम कवर करेंगे। तो इसी तरह से आप डेली जो है इनको लिस्ट करते रहिए। फाकलैंड आइलैंड जो है ये ब्रिटिश ओवरसीज टेरिटरी है, लेकिन ये साउथ अमेरिकन कॉन्टिनेंट में ही आती है। Valmiki Tiger Reserve is located in which state? And fifth question is, as a response to the September 11, 2001 terror attacks, the United States began Operation Enduring Freedom on October 7, 2001 in which country? Question क्या हुआ, देखिए 11 सितंबर 2001 को जो टेरर अटैक हुआ था उसके बाद यूएस में हुआ था, उसके बाद यूएस ने जो है 7 अक्टूबर 2001 को ऑपरेशन एंड्यूरिंग फ्रीडम ये एक ऑपरेशन लॉन्च किया था टेररिस्ट के खिलाफ। तो मेनली कहाँ पर किस कंट्री में लॉन्च किया था ये आपको बताना है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आंसर जरूर कीजिएगा और पांचों क्वेश्चंस के आंसर देने का आप कोशिश कीजिएगा। अगर आपको एक क्वेश्चन का आंसर भी आता है तो वो भी आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। साथ ही गाइस आप सभी current affairs funda को टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट क्विजेस हम आप सभी के लिए डालते हैं। साथ ही डिस्कशन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर हमारे Current Affairs की प्लेलिस्ट दी गई है, इसको आप जरूर देखें। अपने दोस्तों के साथ, फेलो एस्पिरेंट्स के साथ हमारे Current Affairs को शेयर जरूर करें। और आज का ये वीडियो सेशन आपको कैसा लगा ये हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। Thank you guys.